हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज हम Direct Taxes और Indirect Taxes यानी प्रत्यक्ष कर और अप्रत्यक्ष कर के विषय में पढ़ेंगे। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि जहां भी जीके से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, चाहे वो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स हो या कोई अन्य प्रतियोगिता हो, उसमें अक्सर इस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि आपको कुछ टैक्सेस के नाम दे दिए जाते हैं और ऑप्शन में ये पूछा जाता है कि इनमें से कौन सा अप्रत्यक्ष कर है। तो ज़्यादातर ऐसा होता है तीन अप्रत्यक्ष कर दे देंगे और आपको एक प्रत्यक्ष कर दे देंगे, तो पूछेंगे कौन सा प्रत्यक्ष कर है, तो आपको वो उसमें से छांटना होता है, यानी आपको उसमें से पहचान करनी होती है। तो कई बार आप जो है उसको गलत कर देते हैं और आपका क्वेश्चन जो है वो गलत हो जाता है। तो मैं आज आपको ट्रिक के माध्यम से प्रत्यक्ष कर और अप्रत्यक्ष कर यानी Direct Tax और Indirect Tax के बीच में जो डिफरेंस है उसको समझाने वाला हूँ और आपको कैसे याद रखना है ट्रिक के माध्यम से वो भी बताने वाला हूँ। तो साथ ही साथ हम ये भी देखेंगे, जानेंगे कि प्रत्यक्ष कर किसे कहते हैं और अप्रत्यक्ष कर किसे कहते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं पहले Direct Tax यानी प्रत्यक्ष कर से। तो Direct Tax क्या होता है? Direct Tax वह टैक्स होता है जो सरकार आपसे आपकी कमाई के ऊपर वसूलती है। यदि आपने कमाई की है तो आपको टैक्स देना है, अगर आपने कमाई नहीं की है तो आपको कोई टैक्स नहीं देना है। तो इस प्रकार के टैक्स को Direct Tax यानी प्रत्यक्ष कर कहा जाता है। तो प्रत्यक्ष कर को जो याद रखने की ट्रिक है, ये कौन-कौन से टैक्स जो है वो प्रत्यक्ष कर होते हैं, तो उसको याद रखने की ट्रिक जो है बहुत ही सिंपल है। तो आपको एक लाइन याद रखनी है, Wipro dot C O dot in. क्या याद रखना है? Wipro dot C O dot in. तो विप्रो में डब्ल्यू ई पी आर ओ, तो डब्ल्यू ई से बन जाएगा इसमें दोस्तों, डब्ल्यू ई से वेल्थ बन जाएगा यानी वेल्थ टैक्स, जिसको कि धन कर भी कहा जाता है। जो आपके धन के ऊपर टैक्सेस लगता है उसको वेल्थ टैक्स बोलते हैं। जैसे धन के ऊपर आपका ब्याज जो अर्जन होता है, बैंक में आपका पैसा पड़ा हुआ है उसके ऊपर जो ब्याज होता है उसके ऊपर भी आपको टैक्स देना होता है, तो वो वेल्थ टैक्स की कैटेगरी में आता है, जो कि एक Direct Tax है यानी प्रत्यक्ष कर है। तो डब्ल्यू ई से बन गया हमारा वेल्थ टैक्स। उसके बाद बचता है आगे पी आर ओ प्रो, तो प्रो से बन जाएगा प्रॉपर्टी टैक्स। प्रॉपर्टी यानी संपत्ति कर। संपत्ति कर भी आपकी संपत्ति के ऊपर जो कर होता है, जो आपकी कितनी संपत्ति है उसके ऊपर आपको एक कर देना होता है, टैक्स देना होता है, उसको संपत्ति कर बोलते हैं, यानी प्रॉपर्टी टैक्स। और प्रॉपर्टी टैक्स भी जो है एक Direct Tax की कैटेगरी में आता है। नेक्स्ट होगा सी ओ। सी ओ से हो जाएगा कॉरपोरेशन यानी कॉरपोरेशन टैक्स, जिसको कि निगम कर भी कहा जाता है। ये कॉरपोरेट जगत पे लगता है।
क्लियर है फ्रेंड्स? नेक्स्ट होता है Wipro dot C O dot in, यानी I N बचा हमारे पास, तो I N से बन जाएगा इनकम टैक्स। इनकम टैक्स यानी आयकर। और आयकर जो है आप सभी को पता है कि आपकी कमाई यानी आप कितना कमा रहे हैं उसके ऊपर यह टैक्स लगता है। अगर आपकी कमाई पाँच लाख से, वैसे तो टैक्स जो है वो ढाई लाख से ऊपर है, लेकिन उसमें जो है वो रिबेट दी गई है पाँच लाख तक, यानी साढ़े बारह हज़ार रुपये की, तो आपका साढ़े बारह हज़ार रुपये तक कोई टैक्स नहीं माना जाता है। और पाँच लाख, पाँच लाख से ऊपर अगर आपका, आपकी इनकम है तो उसके ऊपर टैक्स लगने जो है वो शुरू हो जाते हैं और आपको उसके ऊपर टैक्स देना पड़ता है। अलग-अलग स्लैब हैं इसके, तो उसके हिसाब से आपको अपना टैक्स भरना होता है। तो यानी इनकम टैक्स भी जो है एक Direct Taxes की कैटेगरी में आता है। ओके फ्रेंड्स, क्लियर है? तो हमने अभी तक Direct tax पढ़ लिया है। दोस्तों अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस कर लें ताकि आप इस प्रकार की कोई भी वीडियो मिस ना कर पाएँ। तो अभी तक हमने Direct tax पढ़ लिया, अब हम देखते हैं Indirect Taxes यानी अप्रत्यक्ष कर। तो अप्रत्यक्ष कर किसे कहते हैं? वह टैक्स जो अप्रत्यक्ष रूप से सरकार के पास पहुंचती है, यानी डायरेक्ट रूप से नहीं पहुंचती, इनडायरेक्ट रूप से पहुंचती है। इस तरह, इस तरह के टैक्स प्रत्यक्ष कर के बिल्कुल विपरीत होते हैं। राज्य के द्वारा खपत, आयात, निर्यात और उत्पादन इत्यादि पर जो कर लगाया जाता है वह अप्रत्यक्ष कर कहलाता है। ओके फ्रेंड्स, क्लियर है? समझ आया आपको? यानी इस प्रकार के जो टैक्स होते हैं वो डायरेक्ट सरकार के खाते में नहीं जाते, अप्रत्यक्ष रूप से जाते हैं। आप देते किसी और को होते हैं, देते किसी और को हैं वो टैक्स, और वो फिर एजेंसी या जो कंपनी होती है वो सरकार के खाते में उस टैक्स को जमा कराती है। अब हम देखते हैं कि Direct Taxes या सॉरी Indirect Taxes कौन-कौन से होते हैं और उसको याद रखने की ट्रिक क्या है। तो जो इम्पोर्टेंट Indirect Taxes हैं जो पूछा जाता है अक्सर, उसको याद करने की जो ट्रिक है वो है एक्सक्यूज़ मी। आप इस वर्ड को याद कीजिए, एक्सक्यूज़ मी, और आपको जो इम्पोर्टेंट Indirect Taxes हैं वो याद हो जाएंगे। कैसे? तो एक्सक्यूज़ में आपको ई एक्स, ई एक्स अलग करना है और ई एक्स से क्या बन जाएगा, ई एक्स से स्टार्ट होता है एक्साइज, ई एक्स से एक्साइज बन गया यानी एक्साइज टैक्स। तो एक्साइज टैक्स यानी उत्पाद कर, और उत्पाद कर क्या, क्या होता है? यह वस्तुओं के उत्पादन या मैन्युफैक्चरिंग पर लगाया गया टैक्स होता है कि आप कितना उत्पादन कर रहे हैं या कितना मैन्युफैक्चर कर रहे हैं, उसकी मैन्युफैक्चरिंग या उत्पादन पर जो टैक्स लगता है उसको ही उत्पाद कर यानी एक्साइज टैक्स कहते हैं। ये एक प्रकार का Indirect tax है जो कि आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है सी यू, सी यू से बन जाएगा कस्टम टैक्स। कस्टम टैक्स क्या होता है? किसी वस्तु को किसी विशेष सीमा से दूसरी सीमा या क्षेत्र में ले जाने पर लगने वाला जो टैक्स, टैक्स होता है उसे ही हम कस्टम टैक्स कहते हैं। ओके, क्लियर है? यानी एक सीमा से दूसरी सीमा में ले जाने के लिए जो टैक्स लगता है उसे ही कस्टम टैक्स कहा जाता है। यह भी एक इनडायरेक्ट टैक्स की कैटेगरी में आता है। नेक्स्ट हो जाएगा एक्सक्यूज में हमने ई एक्स, सी यू और अब लास्ट बचता है एस ई, तो एस ई से बन जाएगा सर्विस टैक्स। सर्विस टैक्स यानी सेवा कर। सेवा कर क्या होता है? जैसे आप मान लीजिए एक उदाहरण के तौर पे देखते हैं कि आप होटल में गए, होटल में आपने खाना खाया और भी जो भी आपने खाना वगैरह पे जो उसका बिल भुगतान किया, लेकिन आपने मान लीजिए एक होटल में रूम भी बुक किया हुआ है और उसमें आपने रहने से पहले उसकी साफ़ सफाई या उस, उसके जो अदर खर्चे वगैरह होते हैं, हाउस कीपिंग वगैरह का जो चार्ज होता है वो एक प्रकार की सर्विस होती है जो कि उसमें इंक्लूड नहीं होता है। उसको अलग से नहीं दिखाया जाता है कि हाउस कीपिंग या ऐसा वैसा कुछ, उसको सर्विस में जोड़ दिया जाता है कि आपको उन्होंने सर्विस दी है और उस सर्विस के ऊपर जो टैक्स लगता है उसको ही सर्विस टैक्स कहा जाता है, यानी सेवा कर कहा जाता है, और ये भी एक इनडायरेक्ट टैक्स की कैटेगरी में आता है। ओके, क्लियर क्लियर है फ्रेंड्स? दोस्तों मनोरंजन टैक्स एक रह गया, यानी इंटरटेनमेंट टैक्स होता है। इंटरटेनमेंट टैक्स भी इनडायरेक्ट टैक्स की कैटेगरी में ही आता है, ये आपको ध्यान रखना है। ओके फ्रेंड्स, तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो जो है वो बहुत पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस कर लें और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी अधिक से अधिक संख्या में शेयर करें। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी डिफरेंट टॉपिक के साथ।